Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक और आज ला रहा हूं मैं आपके लिए NCERT Geography class 10 के एमसीक्यू। आज इसी क्रम में यहाँ पर आपका अध्याय पांचवा है। यहाँ पर हम खनिज तथा ऊर्जा संसाधन इनसे संबंधित प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है, खनिजों के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है। पहला है, खनिज एक प्राकृतिक रूप से विद्यमान समरूप तत्व है जिसकी एक निश्चित आंतरिक संरचना है। खनिज प्रकृति में कठोर रूप में ही पाए जाते हैं। किसी भी खनिज में अन्य अवयवों या तत्वों के मिश्रण या संचयन हेतु अयस्क शब्द का प्रयोग किया जाता है। देखिए, लगभग हर चीज जो हम इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो एक सुई हो या एक पूरी इमारत हो या कोई भी सामान, चाहे वो सौंदर्य या प्रसाधन का सामान हो या फिर जो हमारी कार वगैरह है, बाइक वगैरह है, हर चीज़ खनिजों से मिलकर बनी है। यही नहीं, खनिज आपके भोजन में भी शामिल हैं। यानी हम कुल पौष्टिक उपभोग का दशमलव तीन प्रतिशत खनिजों के रूप में ग्रहण करते हैं। अगर हमारे भोजन में ये दशमलव तीन प्रतिशत खनिज नहीं है तो हमारा बाद बाकी का 99.7% भोजन व्यर्थ चला जाएगा। यानी खनिजों का आपके जीवन में और आपके स्वास्थ्य में भी बड़ा योगदान है। अगर हम खनिजों की बात करें तो खनिज एक प्राकृतिक रूप से विद्यमान समरूप तत्व है जिसकी एक निश्चित आंतरिक संरचना होती है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। खनिज प्रकृति में यहाँ पे लिखा गया कठोर रूप में ही पाए जाते हैं। देखिए ये गलत है। खनिज प्रकृति में जो है अनेक रूपों में पाए जाते हैं, जैसे कठोर रूप भी है, नरम रूप भी है और कहीं कहीं पर ये लिक्विड फॉर्म में भी है, तरल रूप में भी है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। अब देखिए खनिज जो है, जो खनिजों में बहुत सारी अशुद्धियां भी मिली होती हैं, जो खनिज जहां से निकाले जाती हैं, जहां से उनका निष्कर्षण किया जाता है, माइनिंग की जाती है, तो ये खनिज शुद्ध रूप में नहीं होते हैं, यानी बिल्कुल स्वच्छ या साफ नहीं होते हैं। इनमें बहुत सारी अशुद्धियां भी मिली होती हैं, बहुत सारे अन्य तत्व भी मिले होते हैं। तो उन अन्य तत्वों के मिश्रण को यहाँ पर अयस्क शब्द से डिफाइन किया जाता है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन भी सही है। यहाँ पर आपका केवल एक और तीन कथन सही है, तो आंसर है आपका पहले का ए, यानी केवल एक और तीन। दूसरा प्रश्न है अब आपका, खनिजों के अध्ययन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका सत्य है। पहला है, भूवैज्ञानिक खनिज संसाधनों के वितरण व खनिजों से संबंधित आर्थिक क्रियाओं में ज्यादा रुचि रखते हैं। अगला है, भूगोलवेत्ता खनिजों की निर्माण प्रक्रिया, इनकी आयु व खनिजों के भौतिक व रासायनिक संगठन से संबंधित विषयों की जानकारी रखते हैं। देखिए बात करें जो आपके भूगोलवेत्ता या भूगोलविदों की बात करें तो भूगोलविद इनका जो अध्ययन है डेप्थ में नहीं करते हैं, बल्कि वो क्या करते हैं, जो भूगोलविद या भूगोलवेत्ता जो होते हैं वो खनिजों का वितरण कहाँ कहाँ पर है, यानी कहाँ कहाँ पर ये पाए जाते हैं, किन किन प्रदेशों में पाए जाते हैं, इनका आर्थिक क्रियाओं में क्या महत्व है, इस चीज पर फोकस करते हैं। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। वहीं जो भूवैज्ञानिक होते हैं वो खनिजों का निर्माण कैसे हुआ है, किन किन प्रक्रियाओं से निर्माण हुआ है, इनकी आयु क्या है, इनमें कौन कौन से भौतिक और रासायनिक संगठन से मिलकर ये बने हैं, इन सब की जानकारी करते हैं। यानी कि ये भूगोलवेत्ता का काम नहीं है कि खनिजों की वो निर्माण प्रक्रिया, उनकी आयु या फिर उनके भौतिक रासायनिक गुणों का अध्ययन करें, ये काम है भूवैज्ञानिक का। यानी यहाँ पर जो दोनों विशेषताएं लिखी गई हैं दोनों रिवर्स कर दी गई हैं, यानी उलट दी गई हैं। तो इस वजह से आपका एक और दो कथन गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा डी, ना तो एक सही है और ना ही दूसरा। तीसरा प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित में से कौन से धात्विक खनिज आग्नेय तथा कायांतरित चट्टानों में पाए जाते हैं? जस्ता, कोयला, तांबा, सीसा। देखिए आग्नेय और कायांतरित चट्टानों में जो खनिज जो होते हैं वो दरारों में, जोड़ों में, भ्रंशों में मिलते हैं। इनका निर्माण भी अधिकतर उस समय होता है जब ये तरल अथवा गैसीय अवस्था में दरारों के सहारे भूपृष्ठ की ओर धकेले जाते हैं। तो इनमें आप ये देखेंगे ये ठंडे होकर जब जम जाते हैं तो एक खनिज बन जाते हैं, जिनमें आपका जस्ता शामिल है, आपका तांबा शामिल है, सीसा शामिल है, इसके अलावा जिंक भी इसमें आता है। कोयला इसमें नहीं आता है। कोयला आपके आग्नेय और कायांतरित चट्टानों में कोयला नहीं पाया जाता है। तो यहां पर आपका सही आंसर है आपका तीसरे का सी, केवल एक, तीन और चार। चौथा प्रश्न है अब आपका, अवसादी चट्टानों में पाए जाने वाले खनिजों के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहां पर असत्य है, यानी गलत कौन सा है। पहला है, खनिज अवसादी चट्टानों के अनेक खनिज संस्तरों या परतों में पाए जाते हैं। अगला है, कोयला तथा कुछ अन्य प्रकार के लौह अयस्कों का निर्माण शुष्क प्रदेशों में वाष्पीकरण के फलस्वरूप होता है। देखिए जो अवसादी चट्टानें होती हैं तो अवसादी चट्टानों में जो खनिज मिलते हैं वो संस्तरों के रूप में या परतों के रूप में, यानी एक के ऊपर एक परत इस तरह से दबे होते हैं। आप समझ गए होंगे मेरे कहने का मतलब क्या है, ये परतों के रूप में होते हैं। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। इनका निर्माण जो होता है उनमें क्षैतिज परतों में होता है, क्षैतिज परतें ये बोली जाती हैं, इनके रूप में निक्षेपित संचयन या जमाव का परिणाम ये होते हैं। यहां पर आप देखेंगे कोयला और कुछ अन्य प्रकार के लौह अयस्क जो हैं इनका निर्माण लंबी अवधि और अत्यधिक ऊष्मा और दबाव के कारण हुआ है, न कि वाष्पीकरण के फलस्वरूप। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। यानी जो आपका कोयला है, इसके अलावा कुछ आपके लौह अयस्क हैं, तो इनका निर्माण एक लंबी अवधि और अत्यधिक ऊष्मा और दबाव के परिणाम स्वरूप हुआ है। वहीं अवसादी चट्टानों में दूसरी श्रेणी के खनिज भी पाए जाते हैं, जिनमें आपका जिप्सम आ जाता है, पोटास आ जाता है, नमक और सोडियम वगैरह शामिल हैं। तो नमक और सोडियम वगैरह जो जिप्सम, पोटास, नमक या सोडियम है, इनका निर्माण जो होता है शुष्क प्रदेशों में वाष्पीकरण के फलस्वरूप होता है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन गलत है, केवल पहला वाला सही है। तो यहां पर पूछा गया है कौन सा कथन आपका असत्य है, केवल सेकंड वाला कथन असत्य है। तो आंसर है आपका चौथे का बी।
पांचवा प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज अपच्छेद पदार्थ के अवशिष्ट भार को त्यागता हुआ चट्टानों के अपघटन से बनता है? सोना, कोयला, मैग्नीज, बॉक्साइट। ये प्रश्न आपकी अभ्यास प्रश्नावली से है। खनिजों के निर्माण की एक अन्य विधि भी है जिसको धरातली चट्टानों का अपघटन विधि कहते हैं। इसमें होता क्या है, इसमें चट्टानों के ऊपर जो घुलनशील पदार्थ होते हैं वो अपरदन के पश्चात निकल जाते हैं और उसके बाद अयस्क वाली अवशिष्ट चट्टानें शेष रह जाती हैं। तो इस प्रक्रिया के फलस्वरूप बॉक्साइट का निर्माण होता है जो कि एल्यूमिनियम का अयस्क है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है पांचवें का डी वाला। छठवां प्रश्न है अब आपका, प्लेसर निक्षेप के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहाँ पर सत्य है। पहला है, ये पहाड़ियों के आधार तथा घाटी तल की रेत में जलोढ़ निक्षेप होते हैं। सेकंड, इन निक्षेपों में सोना, चांदी व प्लेटिनम जैसी महंगी धातुएं पाई जाती हैं। देखिए, पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। पहाड़ियों के आधार और घाटी तल की रेत में जलोढ़ जमाव के रूप में भी कुछ खनिज पाए जाते हैं और इन्हें प्लेसर निक्षेप के रूप में जाना जाता है। देखिए, ये प्राय ऐसे खनिज होते हैं जो कि जल के द्वारा घर्षित नहीं होते, यानी जल इनको इनका घर्षण नहीं कर पाया कर पाता है। जैसे आपका सोना हुआ, चांदी हुआ, टिन हुआ, प्लेटिनम हुआ, वो इसमें शामिल हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी सही है, यानी एक और दो कथन दोनों ही सही हैं। तो आंसर है आपका सी, यानी एक और दो दोनों। सातवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किन खनिजों को समुद्री जल से प्राप्त किया जाता है? नमक, मैग्नीशियम, ग्रेफाइट, ब्रोमाइन। देखिए, समुद्र से प्राप्त होने वाले जो खनिज हैं उनमें आपका नमक शामिल है, मैग्नीशियम शामिल है, ब्रोमाइन शामिल है, ग्रेफाइट नहीं पाया जाता है। ग्रेफाइट समुद्र में नहीं पाया जाता है। महासागरीय जल में भी आप देखेंगे कि यहाँ पर भी विशाल मात्रा में खनिज पाए जाते हैं, लेकिन हालांकि इनमें बहुत सारे जो खनिज होते हैं वो एक एक स्थान पर नहीं होते हैं, बल्कि विस्तृत अवस्था में पाए जाते हैं। सामान्य रूप से नमक, मैग्नीशियम, ब्रोमाइन ये ज़्यादातर समुद्री जल से ही निकाले जाते हैं। महासागरीय जो तली होती है ये मैग्नीज ग्रंथियों के लिए धनी होती है। तो यहाँ पर आपका एक, दो और चार कथन सही है। तो सातवें का आंसर है आपका डी वाला, एक, दो और चार। आठवां प्रश्न है आपका, भारत के कौन से राज्य में रैट होल खनन प्रचलन में है? मेघालय, झारखंड, नागालैंड, ओडिशा। देखिए, मेघालय में आपके कोयला, लौह अयस्क, चूना पत्थर, डोलोमाइट के विशाल निक्षेप पाए जाते हैं। तो यहाँ पर जोवाई और चेरापूंजी जगह है, तो यहाँ पर कुछ परिवार क्या करते हैं, कुछ परिवार एक लंबी संकीर्ण सुरंग बनाकर रैट होल जिसको खनन कहते हैं, इसके माध्यम से खनिजों को बाहर निकालते हैं। हालांकि इस तरह का जो खनन है वो इलीगल है, क्योंकि हमारे यहाँ भारत में जितने भी खनन क्षेत्र हैं सब राष्ट्रीयकृत हैं, यानी सरकार के अंडर में हैं। सरकार ने भी, एनजीटी ने भी कई बार जो कड़ी प्रतिक्रिया यहाँ पर जाहिर की है, लेकिन फिर भी ये लोग चोरी छिपे इस तरह का खनन करते हैं, तो इसको रैट होल खनन के नाम से जाना जाता है, खास करके मेघालय में देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है आठवें का ए वाला।
नौवां प्रश्न है अब आपका, भारत के विभिन्न भूभागों में पाए जाने वाले खनिज संसाधनों के संदर्भ में नीचे दिए कथनों में से कौन सा सही नहीं है? पहला है, प्रायद्वीपीय चट्टानों में कोयले, धात्विक खनिज, अभ्रक व अन्य अनेक अधात्विक खनिजों के अधिकांश भंडार संचित हैं। अगला है, प्रायद्वीप के पश्चिमी और पूर्वी पार्श्व पर गुजरात और असम की तलछटी चट्टानों में अधिकांश खनिज तेल निक्षेप पाए जाते हैं। अगला है, प्रायद्वीपीय शैलक्रम के साथ राजस्थान में अनेक अलौह खनिज पाए जाते हैं। अगला है, उत्तरी भारत के विस्तृत जलोढ़ मैदान आर्थिक महत्व के खनिजों से परिपूर्ण हैं। देखिए यहाँ पर पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। जो आपका प्रायद्वीपीय रीजन है ये आपके खनिजों के मामले में काफी समृद्ध है। यहाँ पर कोयला, धात्विक खनिज और अन्य अधात्विक खनिजों की भरमार है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। प्रायद्वीप के पश्चिमी और पूर्वी पार्श्व पर आप देखेंगे, पश्चिमी पार्श्व पर आपका बॉम्बे हाई है, पूर्वी पार्श्व पर आपका कृष्णा गोदावरी बेसिन है, इसके अलावा पूर्वोत्तर में आपका असम वाला क्षेत्र है, यहाँ पर पेट्रोलियम के भंडार हैं। तो आपका बी वाला कथन भी सही है। अगर हम राजस्थान में जाएं तो राजस्थान में तमाम अलौह खनिज मिलते हैं, जिसमें चूना पत्थर वगैरह, चूना पत्थर एक प्रमुख है। तो यहाँ पर आपका सी वाला कथन बिल्कुल सही है। उत्तरी भारत का जो जलोढ़ मैदान है, इसकी अगर हम बात करें तो उत्तरी भारत का जलोढ़ मैदान आर्थिक महत्व के जो खनिजों से परिपूर्ण नहीं है, बल्कि बिल्कुल विहीन है। यहाँ पर आर्थिक महत्व के कोई खनिज नहीं पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है आपका डी वाला, यानी यहाँ पर आपका डी वाला कथन गलत है। दसवां प्रश्न है अब आपका, लौह खनिज के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है। पहला है, लौह खनिज धात्विक खनिजों के कुल उत्पादन मूल्य के तीन चौथाई भाग का योगदान करते हैं। अगला है, लौह अयस्क एक आधारभूत खनिज है तथा औद्योगिक विकास की रीढ़ है। देखिए यहाँ पर पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। जो लौह खनिज है ये धात्विक खनिजों के कुल उत्पादन मूल्य का तीन चौथाई योगदान इसका होता है, यानी पहला वाला कथन यहाँ बिल्कुल सही है। ये धातु शोधन उद्योगों के विकास को मजबूत आधार भी प्रदान करते हैं। इसके अलावा लौह अयस्क एक आधारभूत खनिज है। आधारभूत का मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि इससे बनाए जाने वाले कल, कल पुर्जे जो हैं वो अन्य उद्योगों की आधारशिला रखते हैं, तो इस वजह से इसको औद्योगिक विकास की रीढ़ कहा जाता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन भी सही है। यहाँ पर आपका एक और दो कथन दोनों ही सही हैं। तो आंसर है आपका सी, यानी एक और दो दोनों। ग्यारहवां प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित में से किस लौह अयस्क का उपयोग उसके सर्वश्रेष्ठ चुंबकीय गुण के कारण विद्युत उद्योगों में विशेष रूप में होता है? मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लिमोनाइट, सिडेराइट। देखिए मैग्नेटाइट जो है ये उत्कृष्ट कोटि का लौह अयस्क होता है और इसमें चुंबकत्व का गुण होता है, इस वजह से इसका इस्तेमाल जो है विद्युत उद्योगों में किया जाता है। हेमेटाइट जो होता है, हेमेटाइट में लोहा का अंश कम होता है, यानी कि मैग्नेटाइट में लोहे का अंश 72% तक पाया जाता है। वहीं हेमेटाइट में लोहे का जो अंश होता है वो 60 से लेकर 70% के बीच में होता है। इसके अलावा जो आपका लिमोनाइट होता है इसमें लोहे का अंश चार, चालीस परसेंट से लेकर साठ परसेंट के बीच में होता है।
सबसे कम होता है सिडेराइट में। सिडेराइट में जो अंश है वो 40 परसेंट से भी कम होता है, यानी इसमें 40 परसेंट से भी कम होता है, लगभग 40 परसेंट के करीब ही इसमें होता है। तो यहाँ पर सबसे उत्कृष्ट कोटि का जो आपका अयस्क बोला जाता है, लौह अयस्क, वो मैग्नेटाइट है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है ग्यारहवें का ए वाला। बारहवां प्रश्न है आपका, भारत में मौजूद लौह अयस्क के संबंध में नीचे दिए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका असत्य है, यानी गलत कौन सा है। पहला है, भारत उच्च कोटि के लोहांश युक्त लौह अयस्क में धनी है। अगला है, मैग्नेटाइट सर्वाधिक महत्वपूर्ण औद्योगिक लौह अयस्क है जिसका अधिकतम मात्रा में उपभोग हुआ है। देखिए, हमारे भारत में प्रचुर मात्रा में लौह अयस्क पाया जाता है, जो केवल हमारे भारत की जरूरतों को ही पूरा नहीं करता है, बल्कि हम इसका निर्यात भी करते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। मैग्नेटाइट जो है इसका सबसे ज्यादा निष्कर्षण नहीं हुआ है, बल्कि हेमेटाइट का हुआ है। हमारे भारत में सबसे ज्यादा जो महत्वपूर्ण अयस्क रहा है वो हेमेटाइट रहा है। सबसे ज्यादा हेमेटाइट को निकाला गया है, क्योंकि हेमेटाइट हमारे यहाँ सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाता है और इसका अधिकतम मात्रा में हमने उपभोग भी किया है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका केवल पहला वाला सही है, लेकिन यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा कथन आपका असत्य है। तो यहाँ पर आपका बी वाला कथन असत्य है, तो आंसर है आपका केवल सेकंड, यानी हेमेटाइट सर्वाधिक महत्वपूर्ण औद्योगिक लौह अयस्क है और इसका अधिकतम मात्रा में उपभोग भी हुआ है। तेरहवां प्रश्न है आपका, भारत में प्रमुख लौह अयस्क क्षेत्रों और उनके राज्यों के संबंध में नीचे दी गई सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। सूची एक में क्षेत्र हैं और सूची दो में राज्य दिए हुए हैं। बादाम पहाड़ की बात कर लेते हैं, तो बादाम पहाड़ जो है ओडिशा के केंदुझर जिला में स्थित है। इसके अलावा फिर बात कर लेते हैं आपकी नोआमुंडी की। तो नोआमुंडी जो है ये झारखंड का एक जिला है, सिंहभूमि जिला, तो सिंहभूमि जिला में ये स्थित है। तो यहां पर आपका बी का जो है चौथा वाला है। आगे बात कर लेते हैं अब आपका जो है यह है बेलाडीला। बेलाडीला जो है ये बस्तर जिले में पड़ता है, यानी ये छत्तीसगढ़ में है। ये बस्तर जिला जो है छत्तीसगढ़ में है और ये बेलाडीला की जो पहाड़ी है छत्तीसगढ़ में पड़ती है। इसके बाद बात कर लेते हैं बेल्लारी की। तो आपका जो बेल्लारी है ये पड़ता है आपका कर्नाटक में। बेल्लारी चित्रदुर्ग ये कर्नाटक में पड़ता है। रत्नागिरी जो है ये पड़ता है आपका महाराष्ट्र में, यानी कि ये तेरह का सॉरी ई का तीसरा। तो यहां पर आपका सही आंसर है तेरहवें का, आपका जो आंसर है ये है बी वाला, यानी ए का दूसरा, बी का चौथा, सी का पहला, डी का पांचवा और ई का तीसरा। चौदहवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किन खदानों का लौह अयस्क विशाखापट्टनम से जापान तथा दक्षिण कोरिया को निर्यात किया जाता है? बादाम पहाड़, सलेम, बेलाडीला, चित्रदुर्ग।
देखिए, छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में जो बेलाडीला की पहाड़ियां हैं ये अपने अति उत्तम कोटि के हेमेटाइट के लिए प्रसिद्ध हैं। तो इन्हीं का जो लौह अयस्क है ये विशाखापट्टनम पत्तन से जापान और दक्षिण कोरिया को निर्यात किया जाता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है चौदह का सी वाला। पंद्रहवां प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित में से किन खदानों का लौह अयस्क मर्मगांव पत्तन से निर्यात किया जाता है? गोवा, बेलाडीला, चित्रदुर्ग, चंद्रपुर। देखिए, जो महाराष्ट्र गोवा पेटी है ये महाराष्ट्र के रत्नागिरी जिले में स्थित है और यहाँ का लोहा जो है अति उत्तम प्रकार का नहीं है क्योंकि इसकी दक्षता का दोहन पहले कर लिया गया है। हालांकि फिर भी कुछ लौह अंश जो है निर्यात किया जाता है और ये लौह अंश गोवा का मरमगांव पत्तन है, यहाँ से निर्यात किया जाता है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है पंद्रह का डी वाला, यानी कि चंद्रपुर। सोलहवां प्रश्न है अब आपका, मैंगनीज के उत्पादन के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है। पहला है, मैंगनीज मुख्य रूप से इस्पात निर्माण में प्रयोग किया जाता है। मैंगनीज ब्लीचिंग पाउडर, कीटनाशक दवाएं व पेंट बनाने में प्रयोग किया जाता है। ओडिशा मैंगनीज का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। देखिए, मैंगनीज जो है ये मुख्य रूप से स्टील बनाने में प्रयोग किया जाता है, यानी कि एक टन स्टील बनाने में टेन के जी मैंगनीज का प्रयोग होता है। मैंगनीज इसके अलावा ब्लीचिंग पाउडर में, कीटनाशक दवाओं में और आपका जो पेंट होता है, यानी घरों में आप दीवारों पर, आपके किवाड़ों पर या खिड़कियों पर जो पेंट करते हैं, वो पेंट बनाने में भी ये इस्तेमाल होता है। ओडिशा जो था, ओडिशा आपका सन दो हज़ार, दो हज़ार एक में ये मैंगनीज का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य रहा था, लेकिन वर्तमान में जो भी आपके आंकड़े आए हैं उनके अकॉर्डिंग मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा योगदान है। मध्य प्रदेश अभी आपके संपूर्ण भारत के मैंगनीज उत्पादन में सत्ताईस फीसदी का योगदान कर रहा है। वहीं ओडिशा जो है इसका योगदान कितना है, पच्चीस फीसदी का है। तो यहां पर आपका तीसरा वाला कथन गलत हो जाएगा, केवल एक और दो सही है, तो आंसर है सोलह का ए। देखिए, आप लोगों से मेरी गुजारिश है, आप लोगों ने जो ज्योग्राफी के नोट्स बनाए हैं, यानी मेरे द्वारा जो नोट्स बनवाए गए हैं वो पुराने हो चुके हैं, और आपसे मैंने पहले भी बोला था कि आप हर साल जो एनसीईआरटी की अपडेटेड किताब आती है उसको एक बार पढ़ा कीजिए, वहां पर जो भी फैक्ट नए हैं उनको अपने नोट्स में एडिट करके सही कर लिया कीजिए, ताकि आपकी नॉलेज भी अपडेट हो जाए और आपके नोट्स भी अपडेट हो जाएं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है सोलह का ए वाला। सत्रहवां प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित में से किन जगहों पर तांबे का खनन किया जाता है? बालाघाट, रत्नागिरी, खेतड़ी, सिंहभूमि। एमपी की जो बालाघाट की जो खाने हैं ये देश के संपूर्ण तांबा उत्पादन का बावन फीसदी उत्पादन करती हैं, यानी तांबा उत्पादन करने में एमपी पहले नंबर पर है। रत्नागिरी जो है ये लौह अयस्क के खनन से संबंधित है, तो यहां पर ये सेकंड वाला विकल्प गलत हो जाएगा। खेतड़ी की खानें राजस्थान में स्थित हैं और ये तांबा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध हैं। सिंहभूमि जिला जो है झारखंड में पड़ता है और ये भी तांबा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। तो यहां पर आपका सही आंसर है एक, तीन और चार, तो आंसर है सत्रह का डी वाला।
अठारहवां प्रश्न है अब आपका, एल्यूमिनियम धातु का निष्कर्षण निम्नलिखित में से किस अयस्क से किया जाता है? क्यूप्राइट, बॉक्साइट, डोलोमाइट, गैलेना। देखिए एल्यूमिनियम धातु का निष्कर्षण बॉक्साइट अयस्क से किया जाता है, तो यहां पर सही आंसर है अठारह का बी वाला। क्यूप्राइट जो है ये तांबे का अयस्क है। वहीं आपका डोलोमाइट जो है ये मैग्नीशियम का अयस्क है। वहीं आपका गैलेना जो है ये लेड का अयस्क है। तो यहां पर आपका सही आंसर है अठारह का बी वाला। उन्नीसवां प्रश्न है अब आपका, भारत में बॉक्साइट के निक्षेप मुख्यतः निम्नलिखित किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? अमरकंटक पठार, मालवा पठार, मैकाल पहाड़, मेघालय पठार। भारत में बॉक्साइट के निक्षेप मुख्यतः अमरकंटक पठार, मैकाल की जो पहाड़ियां हैं यहां पर पाए जाते हैं और बिलासपुर कटनी के जो पठारी प्रदेश हैं इनमें पाए जाते हैं। मालवा पठार में और मेघालय पठार में ये नहीं पाए जाते हैं। तो यहां पर आपका सही आंसर है केवल एक और तीन, तो आंसर है आपका उन्नीस का सी। बीसवां प्रश्न है अब आपका, भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य कौन सा है? ओडिशा, झारखंड, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश। ओडिशा भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य है और यहां पर कोरापुट जिले में पंचपतमाली जो निक्षेप है ये बॉक्साइट का सबसे बड़ा निक्षेप है। और ओडिशा जो है वर्तमान में भारत के संपूर्ण बॉक्साइट उत्पादन का उनचास फीसदी उत्पादन यहीं से होता है। तो यहां पर आपका सही आंसर है ए वाला। इक्कीसवां प्रश्न है अब आपका, अभ्रक के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन असत्य है। पहला है अभ्रक एक धात्विक खनिज है। अभ्रक प्लेटों अथवा पत्रण क्रम में पाया जाता है। अभ्रक का उपयोग विद्युत व इलेक्ट्रॉनिक उद्योग में किया जाता है। देखिए अभ्रक एक अधात्विक खनिज है, ये धात्विक नहीं है बल्कि एक अधात्विक खनिज है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। अभ्रक एक ऐसा खनिज है जो प्लेटों अथवा पत्रण क्रम में पाया जाता है, यानी इसका चादरों में विपाटन आसानी से हो सकता है। ये परतें काफी महीन हो सकती हैं, यानी एक हजार परतें कुछ सेंटीमीटर ऊंचाई में समाहित हो जाएंगी, इतना पतला होता है ये। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है। अभ्रक का जो उपयोग है ये विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक उपयोग में, खास करके इसमें प्रतिरोधकता का जो गुण है काफी अच्छा पाया जाता है। इस वजह से इसका उपयोग इलेक्ट्रॉनिक आइटम में किया जाता है, विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक उद्योग में इसका उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड और कथन तीसरा वाला कथन सही है, पहला वाला कथन गलत है। तो आंसर है आपका इक्कीस का ए, केवल पहला कथन असत्य है। बाईसवां प्रश्न है अब आपका, अभ्रक उत्पादक क्षेत्रों और उनके राज्यों के संबंध में नीचे दिए गए युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है? अजमेर राजस्थान, नेल्लोर तमिलनाडु, हजारीबाग झारखंड।
अभ्रक के निक्षेप छोटा नागपुर पठार के उत्तरी पठारी किनारों पर पाए जाते हैं। बिहार झारखंड की कोडरमा, गया, हजारीबाग पेटी इसका अग्रणी उत्पादक है। इसके अलावा राजस्थान के मुख्य अभ्रक उत्पादक क्षेत्र अजमेर के आसपास हैं, तो यहाँ पर आपका अजमेर बिल्कुल सही है। नेल्लोर जो क्षेत्र है ये आंध्र प्रदेश में पड़ता है और ये भी आपका जो है किसमें, अभ्रक उत्पादन में अग्रणी है। तो नेल्लोर आपका तमिलनाडु में नहीं है बल्कि आंध्र प्रदेश में है और हजारीबाग झारखंड में है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है बी वाला, केवल एक और तीन। तेईसवां प्रश्न है अब आपका, चूना पत्थर के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? पहला है, चूना पत्थर कैल्शियम कार्बोनेट तथा मैग्नीशियम कार्बोनेट से बनी चट्टानों में पाया जाता है। अगला है, चूना पत्थर सीमेंट उद्योग में कच्चे माल के रूप में प्रयोग होता है। चूना पत्थर अधिकांशतः आग्नेय चट्टानों में पाया जाता है। चूना पत्थर लौह प्रगलन की भट्टियों के लिए अनिवार्य है। देखिए यहाँ पर पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। चूना पत्थर जो है कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम कार्बोनेट से बनी चट्टानों में पाया जाता है। चूना पत्थर जो है ये सीमेंट उद्योग में कच्चे माल के रूप में भी प्रयोग होता है। चूना पत्थर अधिकांशतः आग्नेय चट्टानों में नहीं बल्कि ये सेडिमेंट्री, जिसको अवसादी चट्टानें बोलते हैं, तो अवसादी चट्टानों में पाया जाता है। तो यहाँ पर सी वाला कथन गलत है। डी वाला कथन यहाँ बिल्कुल सही है। चूना पत्थर जो लौह प्रगलन उद्योग है इसमें भट्टियों में भी लौह अयस्क के साथ ये मिलाया जाता है। तो यहाँ पर सही आंसर है आपका सी वाला, यानी सी वाला कथन यहाँ पर गलत है। चौबीसवां प्रश्न है अब आपका, नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है। पहला है, खनिज संसाधन असीमित तथा नवीकरण योग्य है। सेकंड, खनिजों के उत्खनन की गहराई बढ़ने के साथ उनकी गुणवत्ता बढ़ती जाती है। देखिए खनिजों के बनने में लाखों सालों की प्रक्रिया लगती है, यानी कि आज हम जिस दर से इनका उपभोग कर रहे हैं, जितनी तेजी से इनका उपभोग कर रहे हैं, इनके पुनर्भरण की दर काफी कम है। तो इसलिए ये असीमित नहीं है बल्कि ये सीमित है। इसके अलावा ये नवीकरण नहीं है बल्कि ये अनवीकरणीय है, यानी इनके एक बार खत्म हो जाने पर इनके बनने में लाखों सालों की प्रक्रिया लगेगी, इसलिए ये नवीकरणीय नहीं है बल्कि ये अनवीकरणीय है। तो पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। खनिजों के उत्खनन की जैसे जैसे गहराई बढ़ती जाती है वैसे वैसे इनकी गुणवत्ता जो है बढ़ती नहीं है बल्कि ये घटती जाती है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन भी गलत हो जाएगा। तो यहां पर ना तो पहला सही है और ना ही दूसरा, तो आंसर होगा आपका चौबीस का डी। पच्चीसवां प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा के परंपरागत स्रोत हैं? पेट्रोलियम, जल विद्युत, बायोगैस, प्राकृतिक गैस। देखिए परंपरागत जो ऊर्जा के स्रोत हैं इनमें आपके लकड़ी, उपले, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस और जल विद्युत और ताप विद्युत दोनों शामिल हैं। वहीं आपका जो गैर परंपरागत स्रोत हैं इनमें आपका सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, बायोगैस और परमाणु ऊर्जा इसमें शामिल है।
तो यहां पर आपका एक, दो और चार ये परंपरागत स्रोत हैं, बायोगैस आपका गैर परंपरागत स्रोत है। तो यहां पर आपका सही आंसर है आपका एक, दो और चार। तो आंसर है पच्चीस का बी वाला। छब्बीसवां प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित में से कौन सा निम्न कोटि वाला भूरा कोयला है? पीट, लिग्नाइट, एंथ्रेसाइट, बिटुमिनस। देखिए पीट जो है कोयला निर्माण की पहली अवस्था होती है और ये कोयला जो है इसमें चालीस परसेंट से कम कार्बन पाया जाता है। लिग्नाइट जो है वो पीट से थोड़ा अच्छा किस्म का कोयला होता है और इसमें जो कोयले में कार्बन की मात्रा जो होती है चालीस से पचपन फीसदी होती है। लिग्नाइट कोयला जो होता है भूरे रंग का कोयला होता है। भारत में आपका तमिलनाडु का जो नेवेली क्षेत्र है, राजस्थान के कुछ क्षेत्र हैं, जम्मू कश्मीर रीजन है और केरल के कुछ रीजन में लिग्नाइट कोयला पाया जाता है। इसके अलावा एंथ्रेसाइट कोयला कोयले की सबसे उच्चतम कोटि का कोयला होता है और इसमें जो कार्बन की मात्रा जो होती है वो अस्सी से पचानवे फीसदी तक होती है। भारत में एंथ्रेसाइट कोयला केवल और केवल जम्मू और कश्मीर के रियासी क्षेत्र में मिलता है। यहां पर एक क्षेत्र है रियासी क्षेत्र, तो यहां पर यह एंथ्रेसाइट कोयला पाया जाता है पूरे भारत में। बिटुमिनस कोयला जो होता है ये लिग्नाइट से थोड़ा अच्छा होता है, हालांकि इसमें जो कार्बन की मात्रा होती है वो सत्तर से अस्सी फीसदी के करीब होती है और भारत में सर्वाधिक मात्रा में बिटुमिनस कोयला पाया जाता है। तो यहां पर आपका सही आंसर है छब्बीस का बी, यानी कि निम्न कोटि वाला भूरा कोयला लिग्नाइट को कहा जाता है। सत्ताईसवां प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका सत्य है। पीट कोयले में कम कार्बन मात्रा, नमी की उच्च मात्रा व निम्न ताप क्षमता होती है। गहराई में दबे तथा अधिक तापमान से प्रभावित कोयले को बिटुमिनस कोयला कहा जाता है। देखिए बात करें पीट कोयले की, तो पीट कोयला कोयला निर्माण की प्रथम अवस्था है और ये कोयला लकड़ी के समान ही होता है। इसमें कार्बन की मात्रा मैंने बताया था आपको कितनी होती है, चालीस परसेंट या उससे कम होती है। नमी की बहुत ज़्यादा मात्रा होती है और निम्न ताप क्षमता होती है, यानी जब आप इसका दहन करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा धुआं मिलेगा और अत्यधिक राख मिलेगी। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। जो गहराई में कोयला दबा होता है तो गहराई में दबे होने के कारण और अधिक तापमान से प्रभावित होकर कोयला जो बनता है उसको बिटुमिनस कोयला कहते हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन आपका बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर आपका एक और दो कथन दोनों ही सही हैं। तो आंसर है आपका सी, यानी एक और दो दोनों। बिटुमिनस के बारे में भी मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं अभी। अट्ठाईसवां प्रश्न है अब आपका, भारत के किस क्षेत्र में लिग्नाइट कोयले का खनन किया जाता है? नेवेली, झरिया, बोकारो, रानीगंज। भारत में तमिलनाडु के नेवेली क्षेत्र में आपके लिग्नाइट कोयले का खनन किया जाता है। तो यहां पर आपका सही आंसर है अट्ठाईस का ए वाला।
उनतीसवां प्रश्न है अब आपका, भारत में कोयला विकास के भूगर्भिक युगों के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहां पर असत्य है, यानी गलत कौन सा है ये आपको बताना है। धातु शोधन के लिए गोंडवाना युग के कोयले का प्रयोग किया जाता है। दामोदर नदी घाटी में टर्सियरी युग के कोयले के निक्षेप पाए जाते हैं। गोंडवाना कोयला क्षेत्र उत्तर पूर्वी राज्यों में पाया जाता है। देखिए, भारत में कोयला जो है ये दो युगों का देखने को मिलता है, जिसमें आपका एक गोंडवाना युग है। गोंडवाना युग वाला जो कोयला है इसका निर्माण 200 लाख वर्ष पहले हुआ है, और वहीं टर्सियरी युग वाला जो कोयला है इसका निर्माण 55 लाख वर्ष पहले हुआ है। तो धातु शोधन के लिए जो कोयला इस्तेमाल होता है वो आपका दामोदर घाटी से झरिया, रानीगंज, बोकारो से आता है, और ये आपका गोंडवाना युग का कोयला है। तो यहां पर उनतीस का पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। दामोदर नदी घाटी में जो कोयले के निक्षेप पाए जाते हैं ये टर्सरी युग के नहीं है, बल्कि ये गोंडवाना युग के हैं। यानी मैंने आपको बताया था कि जो पश्चिमी बंगाल है, झारखंड है, दामोदर घाटी वाला पूरा क्षेत्र जो है, इसके अलावा झरिया, रानीगंज, बोकारो, यहाँ पर जो कोयला पाया जाता है ये सभी आपका क्या है, गोंडवाना युग का कोयला है। तो यहाँ पर सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। वहीं जो टर्सरी युग का कोयला है ये आपके उत्तर पूर्वी राज्यों वाला कोयला है, इसमें आपके उत्तर पूर्वी राज्यों में मेघालय, असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड में जो कोयला पाया जाता है वो टर्सियरी युग का कोयला है। तो आपको याद रखना है टर्सियरी युग का कोयला केवल और केवल आपके पूर्वोत्तर में पाया जाता है। तो यहां पर पूछा गया है कौन सा कथन आपका असत्य है, केवल दो और तीन। तो उनतीस का आंसर होगा आपका बी, केवल दो और तीन। तीसवां प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित में से किन नदी घाटियों में कोयले के जमाव पाए जाते हैं? गोदावरी, गंगा, महानदी, सोन। देखिए, गोदावरी, महानदी, सोन और वर्धा नदियों में कोयले के निक्षेप पाए जाते हैं, और यह कोयला आपका गोंडवाना युग का कोयला है। गंगा में कोयला के निक्षेप नहीं पाए जाते, गंगा घाटी में कोयले के निक्षेप नहीं मिलते हैं। तो यहां पर आपका सही आंसर है एक, तीन और चार। तो आंसर है तीस का सी, केवल एक, तीन और चार। इकतीसवां प्रश्न है अब आपका, भारत के विभिन्न कोयला उत्पादक क्षेत्र और उनसे संबंधित राज्यों के संदर्भ में नीचे दी गई सूची एक को सूची दो को आपस में मिलाइए। क्षेत्र दिए हैं, एक तरफ क्षेत्र हैं, दूसरी तरफ राज्य दिए हुए हैं, आपको मैच करना है। सिंगरैनी, देखिए सिंगरैनी कोयला क्षेत्र जो है ये आपका आंध्र प्रदेश में पड़ता है। इसके अलावा आपका रानीगंज क्षेत्र है, रानीगंज जो है ये पश्चिम बंगाल में पड़ता है। इसके बाद मेकुम जो है ये आसाम में पड़ता है।
तलचर जो है ये उड़ीसा में पड़ता है। तो यहां पर आपका सही आंसर है इकतीस का डी वाला, यानी कि ए का तीसरा, बी का चौथा, सी का पहला और डी का दूसरा। तो आंसर है यहां पर आपका डी। बत्तीसवां प्रश्न है आपका, छत्तीसगढ़ का कोरबा किस खनिज के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? मैग्नीज, कोयला, अभ्रक, तांबा। छत्तीसगढ़ का कोरबा कोयला उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। तो यहां पर आपका सही आंसर है बत्तीस का बी वाला। तैंतीसवां प्रश्न है आपका, भारत में पेट्रोलियम खनिज के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है। पहला है, भारत में अधिकांश पेट्रोलियम की उपस्थिति गोंडवाना युग की सेल संरचनाओं के अपनति और भ्रंश ट्रैप में पाई जाती है। सेकंड, पेट्रोलियम सरंध्र और असरंध्र चट्टानों के बीच भ्रंश ट्रैप में भी पाया जाता है। अगला है, प्राकृतिक गैस हल्की होने के कारण खनिज तेल के ऊपर पाई जाती है। देखिए, भारत में जो पेट्रोलियम की उपस्थिति है ये गोंडवाना युग की चट्टानों में नहीं पाई जाती है, बल्कि जो टर्शियरी युग की चट्टानें हैं तो ये इनमें पाया जाता है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। पेट्रोलियम जो है संरंध्र और असंरंध्र चट्टानें होती हैं। संरंध्र और असंरंध्र का मतलब क्या है? संरंध्र का मतलब होता है झरझरा, यानी उनसे जो पेट्रोलियम है वो नीचे निकल जाए। मान लीजिए ये चट्टान है तो चट्टान के ऊपर अगर यहाँ पे पेट्रोलियम है तो ये इससे नीचे की ओर छन जाए, तो इसे संरंध्र बोलेंगे। असंरंध्र का मतलब क्या है? जिससे पेट्रोलियम बिल्कुल निकल ना पाए। तो इनके बीच में जो भ्रंश ट्रैप है इसमें ये पाया जाता है। तो यहाँ पर सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है। पेट्रोलियम के साथ साथ प्राकृतिक गैस भी पाई जाती है और प्राकृतिक गैस हल्की होने के कारण खनिज के ऊपर ये पाई जाती है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन भी सही है। यहाँ पर आपका केवल दो और तीन कथन सही है, तो आंसर है आपका तैंतीस का ए, केवल दो और तीन। चौंतीसवां प्रश्न है आपका, भारत में पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्रों के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है, आपको बताना है। भारत में मुंबई हाई, गुजरात और असम प्रमुख पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र हैं। अंकलेश्वर गुजरात का सबसे महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र है। महाराष्ट्र भारत का सबसे पुराना तेल उत्पादक राज्य है। डिगबोई, नहरकटिया और मोरन हुगरीजन असम राज्य के महत्वपूर्ण तेल उत्पादक क्षेत्र हैं। देखिए, पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। भारत में मुंबई हाई, गुजरात और असम प्रमुख पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र हैं। इसके अलावा अंकलेश्वर जो है ये गुजरात का सबसे महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र है। असम में, महाराष्ट्र में नहीं बल्कि असम में सबसे पहले पेट्रोलियम की खोज की गई थी। असम का एक जगह है माकूम, तो माकूम में सबसे पहले जो है आपका तेल खान जो है तेल का जो कुआं है ये खोदा गया था अठारह सौ सड़सठ में। इसके बाद अठारह सौ नवासी में डिगबोई में तेल का कुआँ खोदा गया। तो यहाँ पर लिख देता हूँ, यहाँ पर साफ से अठारह सौ सड़सठ में खोदा गया है माकूम में। तो सी वाला कथन गलत है, डी वाला बिल्कुल सही है। डिगबोई, नहरकटिया और मोरन हुगरीजन ये असम राज्य के महत्वपूर्ण तेल उत्पादक क्षेत्र हैं। तो सबसे पहला जो तेल कुआँ था माकूम में अठारह सौ सड़सठ में खोदा गया था। तो यहां पर आपका सही आंसर है चौंतीस का सी वाला। पैंतीसवां प्रश्न है आपका, विभिन्न तेल उत्पादक क्षेत्र और उनसे संबंधित स्थानों के संबंध में कौन से युग्म सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पे कोई एक युग्म गलत है, आपको बताना है। बसीन मन्नार की खाड़ी, कलोल गुजरात, नहरकटिया आसाम, मोरन त्रिपुरा। देखिए बसीन जो है ये मन्नार की खाड़ी में नहीं पड़ता है, बल्कि ये अरब सागर में मुंबई हाई के निकट एक क्षेत्र है, यानी अरब सागर में स्थित है और ये कहां पर मुंबई हाई के निकट एक तेल उत्पादक क्षेत्र है। तो पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। यहां पर आपका सेकंड वाला जो कथन है कलोल और अंकुलेसर, ये बिल्कुल सही है, ये दोनों गुजरात में पड़ते हैं। नहरकटिया असम में पड़ता है, मोरन त्रिपुरा में नहीं पड़ता है, बल्कि मोरन और हुगरीजन ये कहां पर है, ये भी आसाम में है, ये आसाम में है ना कि त्रिपुरा में। तो यहां पर पूछा गया है कौन सा कथन आपका सही नहीं है, केवल एक और चार। तो पैंतीस का आंसर है आपका बी वाला, केवल एक और चार सही नहीं है। छत्तीसवां प्रश्न है अब आपका, भारत में निम्नलिखित में से किस या किन क्षेत्रों में प्राकृतिक गैस पाई जाती है? कृष्णा गोदावरी नदी बेसिन, मुंबई हाई, खंबात की खाड़ी, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। प्राकृतिक गैस की बात करें तो भारत में प्राकृतिक गैस कृष्णा गोदावरी नदी बेसिन में, इसके अलावा मुंबई हाई और इसके आसपास के जो क्षेत्र हैं इनमें, खंबात की खाड़ी में और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के महत्वपूर्ण क्षेत्रों में ये पाई जाती है। तो यहाँ पर छत्तीसवें का आंसर होगा आपका डी, यानी कि उपरोक्त सभी, इन सभी जगहों पर इनके विशाल भंडार मौजूद हैं। सैंतीसवां प्रश्न है अब आपका, केरल में पाई जाने वाली मोनोजाइट रेत में कौन सा खनिज पाया जाता है? Thorium, uranium, plutonium, platinum. Kerala की मोनोजाइट बालू में यानी मोनोजाइट रेत में थोरियम पाया जाता है। तो सैंतीसवां का आंसर है आपका ए वाला। अड़तीसवां प्रश्न है अब आपका, भारत में परमाणु ऊर्जा केंद्रों और उनके राज्यों के संदर्भ में नीचे दी गई सूची एक व सूची दो को आपस में मिलाइए। सूची एक में आपके परमाणु ऊर्जा केंद्र हैं और सूची दो में यहां पर राज्य दिए हुए हैं, यानी कौन सा कौन से राज्य में अवस्थित है आपको बताना है। तो यहां पर आपका काकरापारा है, काकरापारा गुजरात में पड़ता है, यानी एक का दूसरा। कैगा जो है आपका ये कर्नाटक में स्थित है।
कलपक्कम जो है आपका ये पड़ता है आपका तमिलनाडु में, और नरोरा जो है ये आपका उत्तर प्रदेश में है। तो यहां पर आपका सही आंसर है आपका अड़तीस का सी, यानी दो एक चार तीन आपका सही आंसर है अड़तीस का सी वाला। उनतालीसवां प्रश्न है अब आपका, आप कन्याकुमारी से कश्मीर के लिए यात्रा कर रहे हैं, आपके रास्ते में पड़ने वाले परमाणु संयंत्रों का सही क्रम कौन सा है? देखिए इस तरह के जो प्रश्न हैं ये यूपीएससी में पूछे गए हैं और ये प्रश्न जो आप देख रहे हैं ये यूपीएससी में पूछा हुआ प्रश्न है, यानी आपको इन सब के लिए प्रिपेयर होना पड़ेगा। अगर आप प्रिपेयर नहीं हैं तो आप अभी से अपने आप को प्रिपेयर कीजिए, इससे कठिन भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। देखिए यहां पर अभी मैं आपको मैप दिखा देता हूं, हालांकि यूपीएससी एग्जाम में आपको किसी प्रकार का मैप नहीं मिलेगा। वहां पर आपको आपने जो भी ऑब्जर्व किया होगा पढ़ाई के दौरान उसी के आधार पर आपको क्वेश्चन का सही आंसर ढूंढना होगा। यहां पर तो मैं मैप दिखा दे रहा हूं। आप कन्याकुमारी से कश्मीर के लिए इस तरह से यात्रा स्टार्ट करते हैं, इस तरह से तो करेंगे स्टार्ट। तो सबसे पहले नंबर पर आपका जो कौन सा पड़ रहा है, ये कलपक्कम पड़ रहा है, तमिलनाडु में स्थित है। उसके बाद आपका सेकंड नंबर पर कौन सा आ रहा है, कैगा आ रहा है। फिर आपका तीसरे नंबर पर जो आ रहा है तारापुर आ रहा है। उसके बाद चौथा वाला काकरापार आ रहा है। पांचवें नंबर पर आपका रावत भाटा आ रहा है और छठवें नंबर पर आपका नरोरा आ रहा है। यानी आप दक्षिण से उत्तर की ओर जा रहे हैं तो पहले नंबर पर आपका आप देख पा रहे हैं, देखिए मैंने इसी वजह से लाइन ड्रॉ की है और सर्कल ड्रॉ करने का मतलब यही था ताकि आप आइडेंटिफाई कर पाएं कि पहले कलपक्कम पड़ेगा रास्ते में, फिर कैगा, फिर आपका तारापुर, फिर आपका क्या पड़ेगा काकरापार, रावत भाटा, नरोरा। यानी वर्तमान में आपके छह परमाणु ऊर्जा केंद्र हैं भारत में। तो फिर यहां पर आपका सही क्रम होगा 39 का बी वाला, यानी कि ए का तीसरा, पहला, पांचवा, दूसरा, चौथा। यानी कि यहां पर आप चेक कर लीजिए तीसरे में कौन सा है, कलपक्कम है। कलपक्कम से हम पहले कहां जाएंगे, कलपक्कम से कै-, कैगा की ओर जाएंगे, कैगा से फिर हम तारापुर की तरफ चलेंगे, तारापुर से फिर हम आगे की ओर बढ़ेंगे, काकरापार मिलेगा और ऊपर रावत भाटा मिलेगा। तो यहां पर सही आंसर है उनतालीस का बी वाला। इस तरह के प्रश्न यूपीएससी में अब आजकल बहुत ज्यादा देखने को मिल रहे हैं, तो आपको प्रिपेयर होना पड़ेगा। चालीसवां प्रश्न है अब आपका, बायोगैस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन आपका सत्य है। पहला है, जैविक पदार्थों के अपघटन से गैस उत्पन्न होती है जिसका तापीय सक्षमता मिट्टी के तेल, उपलों व चारकोल की अपेक्षा अधिक होती है। सेकंड, बायोगैस प्लांट केवल ऊर्जा उत्पादन में ही योगदान देता है। देखिए बायोगैस जो है ये गैर परंपरागत ऊर्जा के साधनों में आता है और इसमें जैविक पदार्थों के अपघटन से गैस उत्पन्न की जाती है। खास करके आप देखेंगे ग्रामीण इलाकों में झाड़ियां, कृषि अपशिष्ट हैं या पशुओं के या मानव जनित अपशिष्ट हैं, इनका उपयोग बायोगैस को बनाने में किया जाता है। इसी वजह से ग्रामीण भारत में भारत में इसको गोबर गैस प्लांट के नाम से भी जाना जाता है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है।
बायोगैस में आपकी गैस तो बनती ही बनती है, गैस से हम ऊर्जा भी बनाते हैं। इसके अलावा जो भी जैविक अपशिष्ट होती है, जैविक अपशिष्ट का अपघटन के बाद आपको उर्वरक भी प्राप्त हो जाता है, यानी कि खाद भी प्राप्त हो जाती है। तो यहाँ पर सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है बायोगैस प्लांट केवल ऊर्जा उत्पादन में ही योगदान देता है, नहीं, ऊर्जा उत्पादन में ही नहीं देता है, बल्कि ऊर्जा के साथ साथ यहाँ पर उर्वरक भी बनती है, यानी कि खाद भी बन जाती है। तो यहाँ पर आपका केवल पहला वाला कथन सही है, तो आंसर है आपका चालीस का ए, केवल एक। इकतालीसवां प्रश्न है अब आपका, भारत का कौन सा स्थान ज्वारीय तरंगों द्वारा ऊर्जा उत्पादन के लिए आदर्श स्थिति प्रदान करता है? खंबात की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, अंडमान द्वीप समूह या कच्छ की खाड़ी। देखिए वैसे तो अगर हम देखें तो ज्वारीय ऊर्जा के लिए यहाँ पर अंडमान द्वीप समूह को छोड़कर बाद बाकी ये तीनों जो खाड़ियां दी हुई हैं ये आदर्श स्थिति हैं, लेकिन इनमें भी सबसे बेस्ट कौन सा है, सबसे बेस्ट क्षेत्र वही माना जाता है जो अत्यधिक संकरा हो, बहुत ज़्यादा संकरा क्षेत्र हो और वहां पर ज्वारीय ऊर्जा जो है अच्छी खासी हमें मिल रही हो, तो वही क्षेत्र अच्छा माना जाता है। तो इस दृष्टि से आपका कच्छ की जो खाड़ी है ये काफ़ी सक्रिय है खंबात और मन्नार की तुलना में, तो ये ज़्यादा आदर्श है। वैसे तो इन सभी जगहों पर पूरी पूरी संभावना है ज्वारीय ऊर्जा की, साथ ही में आपका जो सुंदरबन का जो गंगा वाला डेल्टा वाला क्षेत्र है वहां पर भी ज्वारीय तरंगों की संभावना है। ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूं, आपकी एनसीईआरटी वाली किताब में लिखा हुआ है। लेकिन इन सब में सबसे ज्यादा बेस्ट जो है वो कच्छ की खाड़ी है। तो यहां पर इकतालीस का सही आंसर है डी वाला। बयालीसवां प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित में से किन स्थानों पर भूतापीय ऊर्जा का उपयोग विद्युत उत्पादन करने में किया जाता है? पार्वती घाटी, पूगा घाटी, नुब्रा घाटी, फूलों की घाटी। देखिए पृथ्वी के आंतरिक भागों से ताप का प्रयोग कर उत्पन्न की जाने वाली विद्युत को भूतापीय ऊर्जा कहते हैं। भारत में भूतापीय ऊर्जा के दोहन के लिए दो प्रायोगिक योजनाएं, दो प्रायोगिक योजनाएं शुरू की गई हैं, जिनमें से हिमाचल प्रदेश के मणिकरण में एक पार्वती घाटी है और दूसरी लद्दाख में पूगा घाटी में है। नुब्रा घाटी जो है ये सियाचिन ग्लेशियर से निकलती है, इसमें ये शामिल नहीं है। फूलों की घाटी जो है ये उत्तराखंड में स्थित है, ये भी इसमें शामिल नहीं है। तो यहां पर केवल एक और दो सही है, तो आंसर है बयालीस का ए, केवल एक और दो। तैतालीसवां प्रश्न है, आपके अभ्यास प्रश्नावली से प्रश्न है ये, झारखंड में स्थित कोडरमा निम्नलिखित में से किस खनिज का अग्रणी उत्पादक है? बॉक्साइट, अभ्रक, लौह अयस्क, तांबा। कोडरमा जो है ये अभ्रक उत्पादन के लिए अग्रणी है, तो यहां तैंतालीसवें का आंसर है आपका बी वाला। चवालीसवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित चट्टानों में से किस चट्टान के स्तरों में खनिजों का निक्षेपण और संचयन होता है? तलछटी चट्टानें, आग्नेय चट्टानें, कायांतरित चट्टानें या इनमें से कोई नहीं। देखिए अवसादी चट्टानों को तलछटी चट्टानों के नाम से जाना जाता है और अवसादी चट्टानों में इसके स्तरों में खनिजों का निक्षेपण और संचयन होता है। तो चवालीसवें का सही आंसर है आपका ए वाला।
तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। और देखिए, आप में से तमाम लोग मुझे कमेंट करके पूछ रहे हैं कि क्या सर ये वीडियो आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड या फिर यूपी टीजीटी या पीजीटी या नेट एग्जाम के लिए सफिशियंट होगा। देखिए, आप तो इसमें खुद सोच लीजिए, ये वीडियो जब यूपीएससी स्टैंडर्ड का है और ये वीडियो पढ़कर मेरे पास आप में से ही तमाम लोगों के कमेंट मुझे देखने को मिले हैं कि उन लोगों का नेट जेआरएफ एग्जाम भी क्वालिफाई हुआ है, खास करके हिस्ट्री और ज्योग्राफी से। यानी मेरे द्वारा जो हिस्ट्री के नोट्स बनवाए गए हैं, ज्योग्राफी के जो नोट्स बनवाए गए हैं, आप में से ही मुझे सात आठ लोगों ने कमेंट करके ये बात बताई थी कि मेरे नोट्स पढ़कर उनका नेट का जेआरएफ का एग्जाम क्वालिफाई हुआ है। तो आप समझ सकते हैं। तो मेरा मानना यह है कि आप एक बार इसको पढ़ के देखिए, आपकी जो भी आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड का तैयारी कर रहे हैं या फिर यूपी टीजीटी या पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं, उनके पेपर को लगा के देखिए। अगर आपको बेटर रिजल्ट ना मिले तो आप पढ़ना छोड़ दीजिए यहाँ से। तो मेरा मानना यह है कि एनसीईआरटी सभी एग्जाम का सार है, जितने भी एग्जाम है उन सबका बेस है। तो आप इसको मिस बिल्कुल मत कीजिए, चाहे बेशक स्टैंडर्ड बुक को बाद में पढ़ लीजिए, लेकिन एनसीईआरटी को पढ़ना भी बहुत जरूरी है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।